Hello students, welcome to my channel, this is Roshan Sir Maths. चलिए my dear students, एक नए वीडियो की शुरुआत हम करते हैं। जैसे आप सभी जानते हैं, मैं TELUGU आप सभी के लिए आंसर्स अपलोड कर रहा हूँ, GRAMMAR भी अपलोड कर रहा हूँ। आज हम वेरी इंपॉर्टेंट GRAMMAR करेंगे, वोकैबुलरी हम करेंगे। जैसा आप सभी जानते हैं, वोकैबुलरी के अंदर पहले सबसे पहले पार्ट्स ऑफ स्पीच आते हैं और TELUGU में 5 पार्ट्स ऑफ स्पीच रहते हैं। नाउन नामवाचकము, प्रोनाउन सर्वनामము, क्रिया वर्ब और उसी तरह विशेषणम एडजेक्टिव और अव्ययम कंजंक्शन। ये 5 वर्ब रहते हैं। आपको बोर्ड एग्जाम या कोई भी एग्जाम में आपको एक सेंटेंस देगा, वो सेंटेंस के अंदर आपको अंडरलाइन करके पहचानना है कि ये पार्ट्स ऑफ स्पीच से कौन सा होगा, पहचानना है। इजी वे में कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपके लिए यहाँ पर लिखा हूँ, इसको अगर आप देखेंगे तो समझ में आपको आ जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, కృష్ణుడు తన వేణువును నడుముకు చెక్కుకున్నాడు। श्री कृष्ण अपने क्या कर रहा है, अपने कमर पर टिफिन बांध लिया है। तो यहां पर तना को अंडरलाइन करा, तो नेम जहां पर भी नहीं आता उसको हम प्रोनाउन कहते हैं, सर्वनामम कहते हैं। तो यहां पर आपको सर्वनामम आपको दिया गया है, इसलिए मैंने यहां पे सर्वनामम लिखा है। सेकंड वाला, పిల్లలు చుట్టూ కూర్చొని తింటున్నారు। लड़के गोल राउंड, यहाँ पे स्पेशलिटी बता रहा है, कैसे बैठे हो लोग, बने राउंड बैठे। राउंड का मतलब विशेषणम, इसको हम एडजेक्टिव कहते हैं, ठीक है। దూడ గడ్డి తిన్నది, बछड़ा घास खाया है, गड्डी घास नाउन नेम आ रहा, घास क्या खाया मतलब घास खाया, नामवाचक। अभी एर्रा गुलाबी, वो लाल गुलाब है, लाल मतलब फूल की स्पेशलिटी यहां पर बता रहा, वो कैसे गुलाब है, लाल गुलाब, तो ये विशेषण होगा। पावनी पाట పాడుతుంది, पावनी गाना गा रही है, ये పాడుతున్నది मतलब गा रही है, गाना, तो यहाँ पर एक काम हो रहा है, वर्क हो रहा है, तो इसको हम कहते हैं क्रिया। अयो, ये अगर इसला एक्सक्लेमेशन आते ही आप बिना सोचे इसको अव्ययम लिख देना, आप सोचना ही नहीं है जहां पर भी एक्सक्लेमेशन आता, अयो బంతి పోయి, अयो बॉल गुम गया, तो ये देख रहे हैं। अभी फिर यहाँ पर आया, देख अभी गड्डी తింటున్నాయి, वो घास खा रहे हैं, वो क्या है, कुछ भी हो सकता है वो, तो यहाँ पर नॉन नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर आपको अभी जो रहेगा सर्वनाम रहेगा। एला क्वेश्चन मार्क आ रहा है यहाँ पे, ये भी अव्ययम रहता, क्वेश्चन मार्क रहो या एक्सक्लेमेशन मार्क हो या कंजंक्शन रहता, आप याद रखना। एक ఎలా జరిగింది, कैसे हुआ। ओहो, फिर यहाँ पर एक्सप्लेनेशन आया, సినిమా ఎంత బాగుందో, ओहो पिक्चर कितना खूबसूरत है, कितना अच्छा है, ये अव्ययम। ఇవి వేడి పాలు, ये बहुत गर्म दूध है, वेड़ी स्पेशलिटी, यहाँ पर दूध कैसा है, गर्म है, स्पेशलिटी बता रहा है, इसको हम विशेषण कहते हैं।
రహీం చాలా మంచివాడు, रहीम बहुत अच्छा लड़का है। कैसा लड़का है? अच्छा। यहाँ पर उसकी भी स्पेशलिटी बता रहा है, क्वालिटी बता रहा है, तो इसलिए हम क्या कहते हैं విశేషణం एडजेक्टिव। ద్రాక్ష పళ్ళు తీయగా ఉన్నాయి, अंगूर खट्टे हैं। अंगूर की क्वालिटी यहाँ पर बताई जा रही है, स्पेशलिटी बताई जा रही है कि अंगूर कैसे है, खट्टे हैं, तो ये भी विशेषण होगा एडजेक्टिव। राजू नेम आ गया, नेम आया तो नॉन होगा, आपको समझना चाहिए। राजू बागा చదువుతాడు, राजू बहुत अच्छा पढ़ता है, नॉन। అది పెద్ద, वो बहुत बड़ा शहर है, అది मतलब वो आ गया तो सर्वनामम होगा, आप याद रखना है। फिर వారు आ गया तो भी सर्वनामम है, వారు ఇక్కడ వస్తున్నారు, वो यहाँ पर आ रहे हैं सर्वनाम। అది, ఇది, వారు, వీరు, ये सारे सर्वनामम होंगे। और जहां पर नेम आएगा वो नॉन होगा, जहां पर क्वालिटी बताया जाएगा वो एडजेक्टिव होगा, क्वेश्चन मार्क एक्सक्लेमेशन आएगा तो अव्ययम होगा, और वर्क आएगा तो वर्ब होगा। ये अच्छी तरह याद रखना। ये इस तरह का सिंपली आप याद करेंगे तो आप आराम से ऑब्जेक्टिव में 20 मार्क्स ले सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि सिर्फ आपको देखना ही नहीं है, इस ग्रामर को एक बार लिख लेना भी है ताकि आपके नोट्स में, ताकि अच्छी तरह आपको याद हो जाए। All the best my dear students. Is Roshan Sir Maths. चलिए my dear students, कुछ ग्रामर आपके लिए अपलोड कर देता हूँ TELUGU, ताकि आप पार्ट भी अच्छी तरह कर सके बोर्ड एग्जाम या जो भी आपके प्रैक्टिस पेपर्स आ रहे हैं सभी में, ताकि आप अच्छे मार्क्स रखें। वेरी सिंपल वे में मैंने समझाने की कोशिश करूंगा, अच्छी तरह याद कर लीजिए। हो सका तो इन सभी ग्रामर को लिखने की कोशिश कीजिए। देखिए यहाँ पर अ, सबसे पहले सामान्य वाक्यम, सिंपल सेंटेंस, मिक्स्ड सेंटेंस मैं आज कराऊंगा आपको। सिंपल सेंटेंस किसको कहते हैं, मिक्स्ड किसको कहते हैं। देखिए, శ్రీను రోజు ఆఫీసుకు వెళ్తాడు, श्रीनु रोजाना ऑफिस को जाता है, एक सेंटेंस है। పిల్లలకు కథలు కూడా చెబుతారు, हम क्या करते हैं बच्चों को कहानियां भी बोलते हैं। यहां पर नाम श्रीनु एक ही बार आया है, పిల్లలు एक ही बार आया है यहां पर, तो एक ही बार अगर आया तो एक नाम एक ही बार आया तो उसको हम कहते हैं सिंपल सेंटेंस। दो बार आया तो उसको हम क्या कहते हैं मिक्स्ड सेंटेंस। मतलब एक और समझ, समझ सकते हैं, एक ही वर्ब, वर्ब एक ही इक्वल वर्ब, प्रॉपर वर्ब एक ही आया तो उसको सिंपल सेंटेंस कहते हैं। और मिक्स्ड सेंटेंस क्या कहते हैं, एक ही वर्ब दो बार आना, एक ही वर्ब दो बार आना, मतलब इम्प्रॉपर वर्ब हो सकता है, प्रॉपर वर्ब हो सकता है, दो भी वर्ब हो सकते हैं, एक ही सेंटेंस में आए तो उसको हम कहते हैं सिंपल। यहां पर डेफिनेशन से देखिए, సామాన్య వాక్యం సింపుల్ సెంటెన్స్ ఒకే సమాపక క్రియ ఉండేది, एक ही प्रॉपर नाउन होता है इसके अंदर, ये अच्छी तरह आपको याद रखना है। సంశ్లిష్ట వాక్యం మిక్స్డ్ సెంటెన్స్ में ఒకే వాక్యంలో అసమాపక క్రియ, సమాపక క్రియ ఉండేది, एक ही सेंटेंस में इम्प्रॉपर नाउन माने अनकम्प्लीट नाउन और समापक प्रॉपर नाउन दो भी हो सकते हैं। मैं इसके एग्जाम्पल्स आपको समझाऊंगा तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले संश्लिष्ट वाक्यम मिक्स्ड सेंटेंस देखें। यहाँ पे देखिए, ఆదివారం సంతకు వెళ్ళి కూరగాయలు తెస్తాడు। यहाँ पे दो वर्ब है। संडे के दिन बाजार को जाकर तरकारियां खरीदते हैं। जाकर भी नाउन है, తెస్తాడు भी नाउन है। ये दोनों यहाँ पर नाउन आपको आ रहे हैं। उसी तरह देखिए, నేను పాఠశాలకు వెళ్ళి చదివాను, दो वर्ब है इसके अंदर भी। मैं स्कूल को जाकर पढ़ा हूं, जाना भी वर्ब है, చదివాను भी वर्ब है। तो हम इसको पहचानना कैसा, क्योंकि एग्जाम में आपको लिखने के लिए नहीं कहेगा, बल्कि आपको वो सिंपल सेंटेंस मिक्स्ड सेंटेंस पहचानने के लिए कहेगा। अब यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल लिखे हैं, देखिए इसको देखकर आप पहचान सकते हैं। जैसा వినీత్ గ్రంథాలయానికి వెళ్ళి మంచి పుస్తకాలు తెచ్చాడు। विनीत लाइब्रेरी को जाकर, यहाँ पर एक वर्ब है, अच्छे बुक्स लेकर आया है, यहाँ पर एक वर्ब है। दो वर्ब आएंगे तो ये क्या होगा, मिक्स्ड सेंटेंस रहेगा, संश्लिष्ट वाक्यम। ये आप आपको देख सकते हैं। मतलब दो वर्ब जिसमें भी रहेंगे, दो दो वर्ब, उसको हम कहेंगे संश्लिष्ट वाक्यम। एक वर्ब जिसके अंदर रहेगा उसको हम कहेंगे सामान्य वाक्यम। ये अच्छी तरह आपको याद रखना है, ठीक है। दो वर्ब रहेंगे तो संश्लिष्ट वाक्यम, एक वर्ब रहेगा सिंपल। जैसे అమ్మ గుళ్ళకి వెళ్ళింది, माँ मंदिर को गई है, వెళ్ళింది एक ही वर्ब है यहाँ पर, तो इसको हम सिंपल सेंटेंस कहते हैं। సీతారామ లక్ష్మణులు పడవనెక్కి గంగా నది దాటాడు। सीताराమ लक्ष्मण शिप में बैठ कर, ये పడవ నెక్కి, ये एक वर्ब है। गंगा नदी దాటారు, गंगा नदी पार कर, ये एक वर्ब है। दो वर्ब है तो संश्लिष्ट वाक्यम। బాలు మైదానానికి వెళ్ళాడు, बालू मैदान को गया है, एक ही वर्ब आ रहा है तो इसको हम कहते हैं सिंपल सेंटेंस। తెలివితేటలు ఉపయోగించి కృషితో చదవాలి, हमारी अकल इस्तेमाल करके हम मेहनत से पढ़ना चाहिए। यहाँ पर आपको देखिए ఉపయోగించి చదవాలి, यहाँ पे కృషితో मेहनत से చదవాలి दो वर्ब आ रहे हैं तो इसको कहते हैं हम संश्लिष्ट वाक्यम। तो अच्छी तरह याद रखिए क्योंकि आपको ऑब्जेक्टिव में दो मार्क्स के लिए आएगा ये सिंपल सेंटेंस और मिक्स्ड सेंटेंस, सामान्य वाक्यम, संश्लिष्ट वाक्यम। सामान्य वाक्यम का मतलब एक वर्ब आएगा, संश्लिष्ट वाक्यम का मतलब दो वर्ब आएगा, ये आए इसकी पहचान है। तो इस तरह आप करेंगे तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। ऑल द बेस्ट. को अच्छी तरह आप लिख लेना है क्योंकि 20 मार्क्स आपको इजीली चाहिए तो हर टॉपिक पे आपको मेहनत करना होगा, हर टॉपिक पे आपको अच्छी तरह ग्रिप रखना होगा, तभी जाकर आपको 20 मार्क्स मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि 20 मार्क्स आसानी से मिलेंगे, ऐसा नहीं है, मेहनत तो आपको करना ही पड़ेगा। तो इसलिए मैं एक एक टॉपिक करके आपको डिटेल्स में TELUGU के लिए अपलोड कर रहा हूँ, चाहे वो 8th क्लास हो, 9th, 10th, कोई भी क्लासेस हो, GRAMMAR बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक एक टॉपिक करके मैं यहाँ पर आज एक 3-4 टॉपिक्स आपके लिए अपलोड कर रहा हूँ, ये अच्छी तरह याद करना। देखिए భాషా భాగములు, ये पार्ट्स ऑफ स्पीच है, मैंने ऑलरेडी लिख दिया है यहाँ पर। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में आपको पता है TELUGU में 5 पार्ट्स ऑफ स्पीच रहते हैं और आपको लिखने की जरूरत नहीं रहती, ऑलरेडी आपको दिया जाता है सेंटेंस, अंडरलाइन भी किया जाता है, सिर्फ आपको पहचानना होता है। तो यहाँ पर देखिए కృష్ణుడు భగవద్గీత చెప్పాడు, कृष्ण जी ने भगवद गीता बोले हैं। यहाँ पर कृष्ण जी नेम आ रहा तो इसको हम नॉन कहते हैं, नामवाचकम कहते हैं, ठीक है। संदीपनी उत्तम गुरु, संदीपनी बहुत अच्छे टीचर थे। ये संदीपनी यहाँ पर भी नाम आ रहा है तो इसको नाउन कहते हैं, इसको हम नामवाचकम कहते हैं। सुधामुడు చాలా మంచివాడు, सुधामुడు बहुत अच्छा लड़का है, अच्छा, बहुत अच्छा एडजेक्टिव हो रहा है तो इसको हम कहते हैं विशेषणम। ఆమె మా అక్క, वो मेरी बहन है। आमे, आमे मतलब वो, वो यहाँ पर प्रोनाउन आ रहा है इसलिए हम इसको सर्वनामम कहते हैं। అవి చెట్టు మీద ఉన్నాయి, वो झाड़ पर है, वो माने दैट, दैट यहाँ पर ये भी सर्वनामम होगा। మీరు మా परोक्ष गुरु, तुम हमारे परोक्ष माने बाहर से टीचर है, बोलते टीचर है, ये मीरू, ये सर्वनामम होगा। तो इस तरह आप अंडरलाइन करे हुए वर्ड्स को आपको सिर्फ पहचानना रहता है। उसके बाद ये देखिए, ये विभक्तुलु प्रीपोजिशंस हम कहते हैं जिसको, ये किस तरह देखिए यहाँ पे सुधामुनि కృష్ణుడు బాల్యమిత్రుడు, सुधामुడు का, सुधामुनि की आता है यहाँ पे, सुधामुनि के कृष्णुడు बाल्यमित्रुడు, सुधामुడు के श्री कृष्ण जी बचपन के दोस्त है। दिव्य को आएगा यहाँ पे, दिव्य को धैर्य ఎక్కువ, दिव्य को ब्रेवनेस ज्यादा है, ब्रेव, ब्रेव मतलब बहुत हिम्मत वाली लड़की है। భార్య పట్టుదల వలన यहाँ पर आना माने वाइफ के जिद से द्वारका को వెళ్ళాడు, द्वारका को गए। నాన్న तो आएगा यहाँ पे माने फादर से, నిజం చెప్పాను, सच कहा हूं। తమ్ముణ్ణి బడికి, यहाँ पे बड़ी की है, తమ్ముణ్ణి బడికి పంపాలి, भाई को कहां पर भेजना है, स्कूल को भेजना है। రాజును ఆడటానికి తీసుకువెళ్ళాను, राजू को खेलने के लिए लेकर गया हूं। तो ये आपका प्रीपोजिशन है। कुछ और ग्रामर मैं आपको अपलोड करूंगा। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए एक कर्ता कर्म क्रिया, subject object verb, subject object verb, कर्ता कर्म क्रिया। देखिए क्या कह रहा है, सुधामुడు అన్నం తిన్నాడు, सुधामुడు खाना खाया, ये తిన్నాడు तो आपको पता है क्रिया है, खाना कर्मा है, ये करता है। सुधामुడు नाम जो भी आता सब्जेक्ट रहेगा। బాలుడు పాలు తాగాడు, बालुడు ये कर्ता होगा, पालु दूध माने लड़का दूध पिया है, पालु क्या होगा, कर्मा होगा, తాగాడు क्रिया होगा। పాప మిఠాయి తిన్నది, पापा मतलब बेबी मिठाई खाई है, ये पापा करता होगा, ये कर्मा होगा, ये क्रिया होगा। నాన్న బొమ్మలు తెచ్చాడు, फादर डॉल्स लेके आए, బొమ్మలు मतलब हम इसको బొమ్మ खिलौने जिसको हम कहते हैं, खिलौने लेकर आए। నాన్న करता होगा, బొమ్మలు कर्मा होगा, తెచ్చాడు क्रिया होगा। పావురం గింజలు తింటుంది, पिजन दाने खा रहा है। పిజియన్ कर्ता, గింజలు कर्म, ये क्रिया होगा। ठीक है। కృష్ణుడు వేణు వాయించాడు, कृष्ण वेणु बांसुरी बजाए, तो ये सब्जेक्ट होगा, ऑब्जेक्ट होगा, क्रिया होगा। इस तरह करना है। उसके बाद कुछ सेंटेंस देखेंगे हम, सेंटेंस ये सॉरी टेंसेस, टेंसेस देखेंगे, past tense, future tense, present tense क्या है यहाँ पर देखिए। కృష్ణుడు ఆహ్వానించాడు, श्री कृष्ण जी ने हमको आह्वान करे हैं, वेलकम किए हैं, तो पास्ट है ये, భూతకాలం. సుధాముడు నగరానికి వెళ్ళాడు, సుధాముడు వెళుతున్నాడు, సుధాముడు शहर की तरफ जा रहे हैं, प्रेजेंट टेंस वो वर्तमान కాలం. మంచి రోజులు వస్తాయి, अच्छे दिन आएंगे, फ्यूचर टेंस हो रहा, భవిష్యత్ కాలం. జంతువులు అడవికి వెళ్ళాయి, जानवर जंगल को गए, ये पास्ट टेंस होगा। कुछ प्रकृति विकृति देखिए, స్నేహం నెయ్యం, ఆహారం ఉగిరం, మృగం మేకం, సహాయం సాయం, సింహం సింగం, ఆశ ఆశ। तो ये फाइव टॉपिक्स आप अच्छी तरह याद कर लीजिए। इसी तरह धीरे धीरे सभी टॉपिक हम खत्म करेंगे, लेकिन आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप इसको अच्छा लिख लेना, लिख के अच्छी तरह याद करना है, तभी जाकर आप कुछ कर पाओगे। All the best.